हम देखते हैं question number three, page number one hundred ten का इंटेस्ट क्वेश्चन है, class 9th का मोशन चैप्टर का। तो यहाँ पे देखते हैं क्या पूछा गया है। A trolley while going down an inclined plane. Inclined plane मतलब यहाँ पे क्या है, एक ऐसा बना हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रही है, trolley नीचे की साइड जा रही है। Has an acceleration of two two centimetre per second square, और उसका acceleration हमारे यहाँ पे क्या दे रखा है, टू सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। और what, what will be its velocity three second after the start. तो यहाँ पे टाइम कितना दे रखा है हमें, तीन सेकंड। तो यहाँ पे बतानी है इसकी क्या velocity बतानी है कि तीन सेकंड बाद इसकी velocity यहाँ पे कितनी हो जाएगी। तो velocity के लिए हम यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, First equation of motion लगाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है हमारी इनिशियल velocity लिखनी पड़ेगी और फाइनल velocity. तो यहाँ पे जो इनिशियल velocity होगी वहाँ पे क्या होगी, जीरो होगी। क्यों होगी, क्योंकि यहाँ पे जो था यहाँ से स्टार्ट करी ना, यहाँ पे trolley हमने यहाँ से लुढ़कानी स्टार्ट करी, तो इस पोजीशन पे हमारी क्या होगी, इनिशियल velocity जीरो होगी। और जो हमारी फाइनल velocity होगी वो हमें निकालनी है। और हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, acceleration दे रखा है कितना, टू सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर दे रखा है। और यहाँ पे टाइम हमें कितना दे रखा है, तीन सेकेंड। टाइम कितना दे रखा है यहाँ पे, तीन सेकेंड। तो यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाएंगे First equation of motion का, v equal to U plus A T, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा हमारा u इनिशियल पोजीशन जीरो दे रखा है, acceleration हमें यहाँ पे कितना रखा है टू, और टाइम कितना दे रखा है थ्री। तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा, सिक्स सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। Velocity में स्क्वायर नहीं लगता है, तो यहाँ पे क्या आएगा, v हमारा सिक्स सेंटीमीटर पर सेकेंड, ये हमारा हो गया, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।